डियर स्टूडेंट्स, अब हम जानने की कोशिश करते हैं Ionization Energy के ट्रेंड को along the groups and along the periods. तो सबसे पहले हम देखते हैं कि along the groups Ionization Energy का क्या ट्रेंड है। Students, do remember Ionization Energy की value along the group decrease होती है। उसकी कुछ रीजंस है जिसको हम एग्जाम्पल से देखने की कोशिश करते हैं। Once again I will take atomic number of lithium which is 3, जिसके पहले शेल में आएंगे 2 इलेक्ट्रॉन्स, सेंटर में होगा न्यूक्लियस और वैलेंस शेल में आएगा एक Electron. This is your valence shell जिसमें आएगा ओनली 1 Electron. लिथियम के बाद नेक्स्ट एलिमेंट ग्रुप में आता है सोडियम। सोडियम का एटॉमिक नंबर है 11, तो वंस अगेन फर्स्ट शेल जिसमें आ जाएंगे 2 Electron, फिर होगा इसका भी नेक्स्ट शेल जिसमें आ जाएंगे 8 इलेक्ट्रॉन्स, फिर आएगा वैलेंस शेल जिसमें 1 Electron होगा। सोडियम के बाद आएगा पोटेशियम, एटॉमिक नंबर होगा 19, वंस अगेन सेंटर में न्यूक्लियस, पहले शेल में आएंगे 2 Electron, सेकंड शेल में 8 electrons, third shell once again 8 electrons, और फिर इसका होगा वैलेंस शेल जिसमें आप देखेंगे 1 Electron आ रहा होगा। अब देखते हैं इस Electron को भी निकालने के लिए कुछ एनर्जी चाहिए, इस Electron को भी निकालने के लिए कुछ एनर्जी चाहिए और इस Electron को भी निकालने के लिए कुछ एनर्जी चाहिए, जिसको हमने नाम दिया Ionization Energy का। तो अलोंग द ग्रुप आप देखेंगे कि Ionization Energy की वैल्यू डिक्रीज हो रही है। उसकी रीज़न बहुत सिंपल है। आप देखें कि इस नेगेटिव का, इस नेगेटिव चार्ज का इस पॉजिटिव चार्ज से अट्रैक्शन सबसे ज़्यादा है, यानी मैं कह सकता हूँ यहाँ पे न्यूक्लियर चार्ज सबसे ज़्यादा है। जब अट्रैक्शन सबसे ज़्यादा है तो इस Electron को निकालना सबसे मुश्किल काम होगा, तो आपको बहुत ज़्यादा एनर्जी देनी पड़ेगी, एक हाई अमाउंट ऑफ एनर्जी देनी पड़ेगी इस Electron को ताकि वो यहाँ से निकले, बिकॉज उसने इस न्यूक्लियस को ज़्यादा अट्रैक्टली ग्रैब किया हुआ है। अब आ चले, अब चलते हैं सोडियम की तरफ। सोडियम में देखें इस Electron का वैलेंस शेल Electron से न्यूक्लियस का फासला काफ़ी ज़्यादा हो गया पहले के मुकाबले में। पहले देखिए फासला काफ़ी कम है, यहाँ पे फासला बढ़ गया, डिस्टेंस हो गया इंक्रीज। इसका मतलब कि पॉजिटिव और नेगेटिव की अट्रैक्शन हो गई कम, तो अब इसको निकालने के लिए कम एनर्जी चाहिए होगी इसके मुकाबले में, क्योंकि यहाँ पे पहले ही अट्रैक्शन कम है। जब अट्रैक्शन कम है तो ये Electron आसानी से निकल सकता है, यानी बहुत ही कम एनर्जी आप दोगे तो ये Electron आसानी से निकल जाएगा।
नेक्स्ट ग्रुप में मूव करते हैं पोटेशियम की तरफ। देखिए यहाँ पे डिस्टेंस और ज़्यादा बढ़ गया, वैलेंस शेल Electron और न्यूक्लियस का डिस्टेंस इन तीनों के मुकाबले में यहाँ पे बहुत कम है डिस्टेंस, यहाँ पे ज़्यादा है और सबसे ज़्यादा यहाँ पे डिस्टेंस है। तो अब आप देखें फोर्सेस ऑफ अट्रैक्शन सबसे ज़्यादा कम यहाँ पर होंगी, तो इसका मतलब इस Electron को निकालना इन दोनों के मुकाबले में बहुत ज़्यादा ईजी होगा। तो बहुत ही कम एनर्जी चाहिए होगी और ये Electron निकल जाएगा। तो बहुत ही कम माइनर सी एनर्जी चाहिए और Electron निकल जाएगा। तो आपका ट्रेंड क्या बनेगा कि Ionization Energy जब आप ऐसे ग्रुप में नीचे की तरफ आ रहे हैं तो Ionization Energy डिक्रीज होगी, डिक्रीज होगी। आइए अब बात करते हैं Ionization Energy के ट्रेंड को along the periods. Dear students, do remember Ionization Energy की वैल्यू along the periods increase होती है। आइए उसकी रीजन को समझने की कोशिश करते हैं। वंस अगेन हमारे पास है lithium, atomic number 3, first shell will be having 2 electron, last shell will be having 1 electron. Lithium के बाद आता है beryllium, atomic number 4, first shell would be having 2 electron, फिर आएगा नेक्स्ट शेल जिसमें वन सेकेंड 2 Electron. बेरिलियम के बाद आएगा boron, atomic number 5, first shell 2 electron, next shell 1 2 3 electron. Boron के बाद आएगा carbon, atomic number 6, first shell 2 electron, next shell 1 2 3 4 electron. फिर आएगा nitrogen 7, first shell 2 electron, next shell 1 2 3 4 5 electron. तो आप देखिए कि जैसे जैसे हम अलॉन्ग द पीरियड्स मूव कर रहे हैं तो एटम का साइज स्मॉलर होता जा रहा है। साइज स्मॉलर होता जा रहा है तो अब आप सोचिए कि nucleus charge, nuclear charge actually बढ़ता जा रहा है। यानी यहाँ पे आप देखिए डिस्टेंस इस Electron का इस न्यूक्लियस से है ज़्यादा, तो यहाँ पे आपको कुछ एनर्जी चाहिए होगी इस Electron को निकालने के लिए। लेट सपोज वो ये एनर्जी है जिसको हम Ionization Energy कह रहे हैं, ये एनर्जी चाहिए। जैसे ही सेकंड एलिमेंट आएगा तो आप देखेंगे अलॉन्ग द पीरियड एटम का साइज हो जाता है स्मॉलर। तो यहाँ पे साइज है छोटा, इसका मतलब ये Electron इस न्यूक्लियस से करीब है, इसका मतलब ये डिस्टेंस क्लोज है, तो फोर्सेस ऑफ अट्रैक्शन है ज़्यादा। जब अट्रैक्टिव फोर्सेस ज़्यादा हैं तो इसको निकालना बहुत मुश्किल काम होगा, तो इसका मतलब इसको Ionization Energy की वैल्यू ज़्यादा चाहिए होगी। यहाँ पे साइज और ज़्यादा छोटा हो गया, यानी डिस्टेंस और ज़्यादा कम हो गया, Electron और करीब आ गया न्यूक्लियस के, इसका मतलब इसको निकालने के लिए और ज़्यादा हाई अमाउंट ऑफ एनर्जी चाहिए होगी ताकि ये Electron यहाँ से निकले।
तो इस तरीके से स्टूडेंट्स आप देख रहे हैं जैसे जैसे हम अलॉन्ग द पीरियड मूव कर रहे हैं तो Ionization Energy की वैल्यू इंक्रीज हो रही है। उसकी रीज़न ये है कि एटम का साइज छोटा हो रहा है और न्यूक्लियर चार्ज इंक्रीज हो रहा है, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन इंक्रीज हो रही है, जबकि शील्डिंग इफेक्ट पे तो कोई असर ही नहीं होता क्योंकि वो तो डिपेंड करता है कि शेल नंबर कितने हैं। तो यहाँ पे शेल नंबर सेम है, इसका मतलब शील्डिंग इफेक्ट कांस्टेंट है। तो मैं उम्मीद करता हूँ आपको Ionization Energy के ट्रेंड्स अच्छे से समझ आ गए होंगे।